नमस्कार जाहिंद आईपिल 2023 के बीच में एक मनुस खबर सामने आ रही है दरसल वर्ल्ड कप किर्केट का एक दिगच बलेबाज 2023 वर्ल्ड कप में बाहर हो सकता है कौन है बलेबाज बताएंगे आगे इस वीडियो में वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कून भूले इंडिया प्रियम अम्रीग आईपिल में गुजरा टाइटन्स की तरफ से खेलते हुए चोटिल होने वाले निजिलेंड के कपतान केल बिलियम सम इस साल के आखरी में भारत में होने वाले दोजर तेइस वन डे वर्ल्ल कप से बाहर हो सकते हैं केन बिलियम सम चोटिल होने के बाद निजिलेंड लौट गए थे और मंगलवार को एसकेन से पुष्टी हुई की उन्हें अपने दाय घुटने का आप्रेशन करवाना होगा केन बिलियम सम महमदाबाद में गुजरा टाइटन्स की तरफ से चेनाई सुपर केंग्स के खिलाब फेलिंग करते समय चोटिल हो गए थे न्यूजिलेंड किर्केट के बियान के अनुसार दाहिने हाथ के इस बल्लेवाज का अगले तीना सप्ता के अंदर अप्रेशन किया जाएगा केंग्स ने यह खबर मिलने के बाद न्यूजिलेंड किर्केट और अपनी आईपियल फेनचाईजी का अभार व्यक्त किया है केंग्स ने कहा पिछले दिनों मुझे बहुत सहयोग मिला और इसके लिए मैं गुजरा टाइटन्स का अभार व्यक्त करता हूँ यह सब भाविक है कि इस तरफ की चोट लगने से मैं काफी निरास हूँ लेकिन मेरा ध्यान अभी सर्जरी और उसके बाद फिटनेस हासिल करने पर है इसमें कुछ समय लगेगा लेकिन मैं जल सजल मैदान पर उतरने के लिए अपनी तरफ से हर संभव परियास करूँगा इस तरफ की चोट से उबरने और पूर फिटनेस हासिल करने में काफी समय लग जाता है और इससे देखते हुए बिलियम सम का आक्टूबा नौवामबर में होने वाले वन डे वर्ल्ड कप तक पूरी तरफ फिट होना असंभव लगता है